हाई मैं हूं मोहित आप देख रहे हैं टेक्निकल वर्ट तो दोस्तों आज मैं आप सब्सक्राइब को एक टाभाई फोन आपर के बारे में बताऊंगा जिसे सुनकर आप भी वो लोगे वह क्या बात है तो इस फोन पर आप सब्सक्राइब को टोटल 12200 रुपे का जा था कितना कैसे मिलेगा क्या आप सब्सक्राइब करने वाला हूँ इस वीडियो में तो उसके लिए आप सब्सक्राइब को आप पर कुछ पी नहीं करना है इस वीडियो को लाश्टिय तक जरू देखना है और दोस्तों अभी तक आप लोग ने मेरा टेलेग्राम चैनल क जान करते हो तो वहाँ पर मैं आप से विको सेल के बार में यूटूब से भी पहले अपडेट देता रहाता हूँ तो टेलिग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो आगे दोस्तों आज के इस वीडियो को बिलिगों पर स्टार्ट करते हैं देखिए सबसे पहले मैं बात कर लेता हूँ कि इसी सेल में मतलब कि अभी कोई सेल चालू नहीं है रियल्मी जेटी टू में अभी आप सेली को 12,200 रुपे का डिस्काउं कैसे मिलेगा कैसे अभी आप लोग इस फोन को बाई कर सकते हो मातर 22,800 रुपे में अभी आप लोग इस फोन को बाई कर सकते हो मातर 22,900 रुपे में तो अब इस फोन में ओफर कब तक रहेगा ये बोलना थोड़ा सा मुस्किल है तो खेर अब मैं बात कर लेता हूँ कि आप तबी को इस फोन को बाई करना चाहिए या फिर बाई नहीं करना चाहिए देखिए अगर आप लोग इस फोन को बाई करोगे तो इस फोन में आप तभी को मिलेगा Snapdagger का तीरपल एट गेमिंग फ्लेक्सिव वाला प्रोसेसर तो जिसको भी गेमिंग के लिए फोन चाहिए या फिर परफॉमेंस के लिए फोन चाहिए तो आप लोगयां पर इस फोन को बाई कर सकते हो साथ में इस फोन में आप तो भी को मिलेगा UFS 3.1 का स्टोरेज LPDDR5 वाला रैम 12 मेगा पिक्सल का सेल्फी कैमरा विद पंचोल के साथ मैं बैक कैमरा के बारे में बात करो तो इस फोन में दिया गया है 3.3 कैमरा का सेटप 50 MP का में कैमरा सकेंडरी कैमरा 8 MP का वाइड एंगल कैमरा जो तीसरा कैमरा है इसमें वही बेकार कैमरा साड़ा हुआ कैमरा 2 मेगा पिक्सल का वहीं तो समय Realme GT2 का डिस्प्ले के बारे में बात करो तो इस फोन में हम से भी को देखने को मिलता है फून HDD Plus 120 Hz का AMOLED डिस्प्ले जिसमें हम से भी को मिलता है HDR10 Plus का सपोर्ट 13 Sun Needs का Brightness तो आप लोग यहां फर इस फोन को भाइ करोगे तो इस फोन में आप से भी को डिस्प्ले के मामला में भी कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलने वाली है साथ में इस फोन में दिया गया है 5000 mh का बैटरी 65 Watt का फास्ट चार्जिंग तो बैटरी भी अच्छा है और फास्ट चार्जिंग भी इस फोन में अच्छा है प्लस आप सभी को इस फोन में मिलेगा इन डिस्प्ले फिंगर फ्रिंट सेंसर फेस उनलॉक का सिस्टम डूल स्पीकर आर्थ जीवी का रैम 128 जीवी का इंटर्नल इस्टोरेज तो मेरे विचार से रियल्मी जीटी टू आप सभी के लिए बेस्ट आल राउंडर फोन होने वाली है प्रप्टे के लिए जय हिंद बनने मातर हम जय हाराद